पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar के स्कूलों के समय सारणी को लेकर विवाद कई बार गहराता नजर आया है। K K Pathak ने कई तरह के आदेश स्कूलों के समय सारणी को लेकर दिए थे। देखिए, 2024 आ चुका है और नए साल में K K Pathak विद्यालयों के नियम कानूनों में बदलाव कर रहे हैं। K K Pathak ने जो पिछले 2023 में कई नियम और कानून और आदेश दिए थे, जिस वजह से शिक्षकों की परेशानियां बढ़ी थी, ठंड जिस तरीके से बढ़ा था, इस ठंड में विद्यालय के समय सारणी में 9 से 5 किया गया था, जिसमें घने कोहरे की वजह से जल्दी शाम होने की वजह से आपने देखा होगा कि दो महिला शिक्षिकाओं ने किस तरीके से वीडियो बनाकर K K Pathak से मदद की गुहार लगाई थी और उन्होंने कहा था कि देखिए शाम हो जाता है, स्कूल समय से तो हम आ जाते हैं, लेकिन उधर से निकलते वक्त काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। क्योंकि सुदूर ग्रामीण इलाकों में विद्यालयों में पढ़ाए जाने को लेकर महिला शिक्षिका या फिर जो बीपीएससी से नवनियुक्त शिक्षक हैं उनकी नियुक्ति की गई है। अब गांवों से उस जगह पर पहुंचने के लिए उनको समय लगता है, कई बार साधन नहीं मिलते हैं। विवादों के बाद से आपने देखा होगा कई एमएलसी मुख्यमंत्री आवास पर K K Pathak के खिलाफ पहुंच जाते हैं शिकायत करने के लिए। तब एक बार फिर चर्चाएं ये उठती हैं कि स्कूलों के समय सारणी में बदलाव करना चाहिए, शिक्षकों को परेशानियां होती हैं। और अब देखिए नया साल आ चुका है तो नए साल में K K Pathak ने बड़ा अपडेट दे दिया है विद्यालय के स्कूलों के जो समय सारणी है उसमें बदलाव को लेकर। आपको बताएं, कड़ाके की ठंड की वजह से लोगों का जीना मुहाल हुआ है। पूरा Bihar शीतलहर की चपेट में है। इस कोल्ड वेव को लेकर मौसम विभाग ने भी जारी किया है अलर्ट कि अगले 48 घंटे की अगर बातचीत की जाए तो Bihar में कड़ाके की ठंड पड़ सकती है। अब इस ठंड की वजह से लेकर Bihar के सरकारी स्कूलों में समय में बड़ा बदलाव किया गया है। शीतलहर के मद्देनज़र स्कूलों के संचालन की अवधि में बदलाव कर दिया गया है। आपको बता दें कि इस संबंध में प्रमंडलीय आयुक्त ने टाइमिंग बदलाव के संबंध में नोटिस भी जारी किया है। इस पत्र में लिखा गया है कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak के पत्र के आलोक में स्कूल की टाइमिंग में बदलाव किया गया है। पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज और अररिया जिले के डीएम को जो पत्र है वो लिखा गया है। अब तक भेजे गए पत्र में कक्षा 1 से 8 तक का संचालन अवधि 10 बजे से 3:30 बजे तक और कक्षा 9 से 12वीं तक के लिए सुबह 9:30 बजे से अपराह्न 4 बजे तक निर्धारित कर दिया गया। ये लेटर भी आपके स्क्रीन पर इस वक्त चल रहा होगा, आप देखिए। समय सारणी के मुताबिक, आयुक्त के मुताबिक 3 से 8 कक्षा के बच्चों के लिए संचालित मिशन दक्ष और कक्षा 9 से 12वीं के लिए संचालित विशेष कक्षा का संचालन उसी अवधि में कराया जाएगा। इस निर्धारित अवधि का अनुपालन दृढ़ता से पालन कराने को कहा गया है। ध्यान रहे कि शिक्षा विभाग के स्तर में हाल ही में सरकारी स्कूलों के संचालन की अवधि सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक निर्धारित की गई थी। इसी टाइमिंग से शिक्षक और बच्चे स्कूल आते जाते हैं। जारी पत्र में आयुक्त ने कहा है कि यह भी स्पष्ट किया है कि शिक्षक पूर्व निर्धारित समय पर स्कूल जाएंगे और लौटेंगे, यानी कि बच्चों के लिए ये समय सारणी में बदलाव किया गया है। हालांकि शिक्षकों का जो समय है नौ बजे से पाँच बजे तक का, उसी समय पर ये स्कूलों में उनको आने जाने की छूट दी गई है, अनुमति दी गई है। तो देखिए, ठंड का मौसम है और विद्यालय में बच्चों को ठंड में काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। कई जगहों से हमने तस्वीरें देखी है कि शीतलहर और कोहरे की वजह से स्कूलों में आने जाने में जो परिवर्तन होता है, जो स्थितियां उत्पन्न होती हैं, वो बच्चों ने सामने रखा है। तो अब शिक्षा विभाग ने अपडेट जारी किया है स्कूलों के समय सारणी को लेकर। जो भी अपडेट होगा लगातार हम Bharat Live के माध्यम से आपको बताते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।